अलो दोस्तो मेरा नाम रियाज और आप देगे रहे टेकनिकल रियाज चनल तो दोस्तो इस वीडियो में हम जानेंगे गुट फ्रेंड कनेक्ट एप्लिकेशन के बारे में गुट फ्रेंड कनेक्ट एक एसी एप्लिकेशन है दोस्तो जिसमें आपको यहाँ बिलकुल फ्री मे virtual private network high speed के साथ use करने का option मिलता है और दोस्तो यह application की सभी सचा ही आप जान लो कि किस तरीके से आप यह application को use कर सकते हैं जिसमें आपको no register requirements के साथ easily तरीके से यहापर आप properly तरीके से use कर सकते हैं तो दोस्तो चले शुरू करते हैं और बताएंगे हम आपको good friend connect VPN application के बारे में application open होती है यहापर fence of server list है यहापर यह पूरी तरीके से funds करता है यह पूरी server list को तो आपको यहापर इसको wait करना है जिया दोस्तो wait आपको करना होगा क्योंकि properly तरीके से work करींगे application फिर आपको यह बताता है protect your privacy और enable तो आपको यहापर cancel भी कर सकते हैं और okay भी कर सकते हैं यहापर okay करके आपको बताता हूँ okay करने के बाद notification की permission मांगेंगा तो आप यहापर allow कर सकते हैं दोस्तो यह application की काली सच्चा यह है कि यह application में आपको बार बार add देखने को मिलती है तो यह application की यह सच्चा ही है दोस्तो completely तरीके से जब server को आप use करोंगे तो यहापर आप बताएंगा completely उसके बाद दोस्तो यहापर जो भी server आप use करेंगे उसका नाम यहापर आप दिखाए देगा यहापर आप देख सकते हैं मैंने network testing पर किलिक किया हूँ और आप देख सकते हैं जो network की testing है यहापर start किया है और यहापर जो uploading speed कितनी आ रही है downloading speed कितनी आ रही है और delay time कितना है वो सभी यहापर दिखाए देता है तो वो आप यहापर देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आपको timer भी चलता दिखाए देंगा कि आप इनमें जो VPN के जो servers है जो use कर रहे है उसका यहाँ पर किते time तक की use कर रहे है यह वाले arrow पर click करके यहाँ पर VPN server list दिखाए देती है यहाँ पर कोई access आपको मिलता है दोस्तों तो इसमें जो भी server को आप use करना की privacy policy और about us का option आपको देखने को मिलता है तो दोस्तों यह है good friend VPN application भी इसको कह सकते है या good friend connect application भी कह सकते है तो मिलते है अगले उड़ों में